स्वागत है आप सभी का एक न्यू वीडियो पर। देखिए आज की वीडियो में बात करेंगे अपन उन सभी योजनाओं के बारे में जो कि एमपी गवर्नमेंट की तरफ से आपको दी जाती हैं। अगर आप एमपी बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हो तो ही आपको इन स्कीम्स का बेनिफिट दिया जाएगा। वहीं अगर आप सीबीएसई बोर्ड से होते हैं तो आपको इनमें से किसी भी स्कीम का बेनिफिट नहीं दिया जाता। उसका रीजन मैं आपको बताता हूँ। देखिए MP board state board and state board को सपोर्ट करती है स्टेट गवर्नमेंट। इस कारण से काफ़ी सारी स्कीम बनाई जाती हैं जिससे कि जो बच्चे स्टेट बोर्ड में पढ़ाई कर रहे हैं यानी कि एमपी बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हैं वो यहाँ पर मोटिवेट हो, पढ़ाई में और ज़्यादा ध्यान दे पाए। इस कारण से आप देखते होगे कि मैक्सिमम सीबीएसई के बच्चे 12th में एमपी बोर्ड में आ जाते हैं। वो इस कारण से ही आते हैं क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारी स्कीम्स का बेनिफिट आपको दिया जाता है। तो ऐसी कौन कौन सी स्कीम होती है, क्या क्या उनका बेनिफिट होता है, क्या क्या उनका क्राइटेरिया होता है, इनके ऊपर Detailed Video में आपको आगे कवर करूंगा। अभी इनके ऊपर रिसर्च हो रही है क्योंकि अभी चुनाव के टाइम आपके मामा जी काफ़ी बड़ी बड़ी अनाउंसमेंट करके गए थे जिससे कि किसी और का फायदा हो या फिर ना हो, पर आपका फायदा जरूर से होगा। तो आज के वीडियो में अपन स्कीम्स का ओवरव्यू देखेंगे, कौन कौन सी स्कीम एमपी बोर्ड में दी जाती है वो मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। नए हैं तो सब्सक्राइब के साथ साथ नोटिफिकेशन आइकन जरूर से ऑन करके रखिएगा। एमपी बोर्ड एग्जामिनेशन की ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं आपको आगे देता रहूंगा। अब देखिए एमपी गवर्नमेंट की तरफ से स्कीम तो काफ़ी सारी दी जाती हैं, पर एजुकेशन सेक्टर में कुछ ही स्कीम ऐसी हैं जो कि आपके काम की हैं। एंड इस बार उनमें क्या क्या चेंजेस हुए हैं, उनके क्राइटेरिया में क्या क्या चेंजेस हुए हैं, उन्हीं के नाम मैं आपको आगे बताता हूँ। बाकी इनकी कैसी क्या प्रोसेस होती है, कहाँ पर क्या रजिस्ट्रेशन करना होता है, कहाँ पर फॉर्म भराता है, कैसे क्या बेनिफिट आपको होता है, इनके ऊपर मैं आपको हर एक स्कीम पर सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, तो कनेक्टेड रहिएगा। अपन अभी नाम नाम देख रहे हैं कि कौन कौन सी स्कीम का बेनिफिट आपको एमपी बोर्ड में हो सकता है। फर्स्ट स्कीम अपनी जो आती है वो है सबसे ज़्यादा फेमस स्कीम, आपने कहीं ना कहीं इसके बारे में ज़रूर से सुना होगा। आपके मामा जी ने स्कीम शुरू की थी जो कि आपके लैपटॉप स्कीम, जिसमें कि आपको 25,000 रुपीज़ दिए जाते हैं। अब उससे आप लैपटॉप खरीदते हो नहीं खरीदते हो वो मैटर नहीं करता है, पर आपके अकाउंट में लैपटॉप के पैसे दिए जाते हैं, यानी कि 25,000 रुपीज़ दिए जाते हैं। एंड इस बार चेंजेस की बात करें तो आपके मामा जी अनाउंस करके गए हैं कि इस बार 60% पर आपको 25,000 रुपीज़ दिए जाएंगे। तो आप समझ सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट आपका हो सकता है। अगर आपके एमपी बोर्ड एग्जाम में सिर्फ 60% भी बनते हैं तब भी आपको इस स्कीम का बेनिफिट दिया जाएगा। बाकी इसकी और इन्फॉर्मेशन, परसेंटेज क्राइटेरिया का कंफर्मेशन एंड प्रूफ कि आपके मामा जी ने कब कहा था, कहाँ पर कहा था कि 60% पर लैपटॉप स्कीम का बेनिफिट दिया जाएगा, वो सब मैं आपको आगे की वीडियो में बताऊंगा। सेकंड स्कीम की अपन बात करें वो है मेधावी स्कीम। इसका भी नाम आपने कहीं ना कहीं सुना होगा। इसमें होता क्या है, सबसे ज़्यादा बेनिफिट आपको इसी में होता है। आप सोच रहे होगे कि लैपटॉप स्कीम में 25,000 में दिया जा रहा है तो हमारा बेनिफिट हो रहा है अच्छा खासा, पर इस स्कीम में आपकी पूरी ग्रेजुएशन फ्री में हो सकती है। यहाँ तक कि मैं आपको बताऊँ कि अगर आप मेडिकल की पढ़ाई भी कर रहे हो, आपको पता ही है कितने ज़्यादा पैसे खर्च होते हैं, कितनी हाई फीस होती है, तो वो भी आपकी पढ़ाई फ्री में हो सकती है। ट्यूशन फीस आपकी पूरी माफ़ हो जाती है इसमें। पर इसकी भी कुछ कंडीशन होती है, कुछ प्रोसेस होती है। साथ में मेधावी स्कीम की एक चीज़ काफ़ी अच्छी है, 12th के बाद आप कोई सा भी ग्रेजुएशन कोर्स कर रहे हो, कितना ही महंगा कर रहे हो, प्राइवेट कॉलेज से कर रहे हो या फिर गवर्नमेंट कॉलेज से कर रहे हो, कोई मैटर नहीं करता है, आपकी पूरी ट्यूशन फीस यहाँ पर माफ़ हो सकती है। पर इसकी एक प्रोसेस होती है, कुछ क्राइटेरिया होते हैं, अगर आप उसमें फिट बैठते हो तभी आप इस स्कीम का यूज़ कर सकते हो। मैंने आपको बताया कि मेडिकल जैसी महंगी पढ़ाई भी आप इससे फ्री में कर सकते हो, वो सब मैं आपको आगे बताऊंगा। क्योंकि इसमें एक इनकम क्राइटेरिया होता है कि आपकी फैमिली इनकम इतने से कम होनी चाहिए एंड इस बार इसमें कुछ चेंजेस किए गए हैं। ये जो इनकम का क्राइटेरिया है इसको और भी ज़्यादा कम कर दिया गया है, जिससे कि मैक्सिमम बच्चे इसका बेनिफिट उठा पाए। वो सब मैं आपको आगे बताऊंगा। अपन बात करते हैं नेक्स्ट स्कीम की। थर्ड नंबर की स्कीम आती है ई स्कूटी योजना। अब ये जो स्कीम है वो प्रीवियस सेशन से स्टार्ट की गई है एंड इसको भी आपके मामा जी ने स्टार्ट किया है। अब इसका नाम ई स्कूटी है तो इसका ये मीनिंग नहीं है कि आपको इसमें ई स्कूटी ही दी जाएगी, इसमें भी आपको स्कूटी के पैसे दिए जाते हैं, पर यहाँ पर ये कंडीशन होती है कि आपको उस पैसे से स्कूटी खरीदनी होती है। ये किन कंडीशन पर दी जाती है, तो अगर आप अपने स्कूल में टॉप करते हो, अभी तक ये जो स्कीम थी वो सिर्फ गवर्नमेंट स्कूल के बच्चों को थी, यानी कि सिर्फ गवर्नमेंट स्कूल के बच्चों को इस योजना का बेनिफिट दिया जाना था। पर जैसे ही चुनाव आया तो आपके मामा जी ने यह भी अनाउंस कर दिया कि आपसे प्राइवेट स्कूल के बच्चों को भी इस योजना का बेनिफिट दिया जाएगा। एंड इसमें एक और बड़ा चेंज किया, अभी तक क्या हो रहा था, एक ही बार वैसे योजना दी गई है, प्रीवियस सेशन के बच्चों को दी गई थी, आप पूछ सकते हैं अगर आपके कोई दोस्त वगैरह हो तो। उसमें एक और बड़ा चेंज कर दिया गया। अभी तक ये जो स्कूटी दी जा रही थी वो किसी एक टॉपर को दी जा रही थी, एक छात्र और एक छात्रा को। पर अब से अनाउंसमेंट की गई कि आपसे जो तीन टॉपर्स रहेंगे, यानी कि स्कूल में आपके जो टॉप थ्री बच्चे रहेंगे, उन तीनों को ही ई स्कूटी योजना का बेनिफिट दिया जाएगा। अब इसमें भी आपको स्कूटी नहीं दी जाती है डायरेक्ट, इसमें भी आपको पैसे दिए जाते हैं। कितने पैसे दिए जाते हैं, तो प्रीवियस सेशन में जो बच्चों के पैसे आए थे वो अकॉर्डिंग टू स्कूटी आए थे कि उन्होंने कौन सी स्कूटी बाय की थी। अगर उन्होंने ई स्कूटी बाय की थी तो उनके आए थे one lakh thirty thousand and अगर उन्होंने पेट्रोल स्कूटी बाय की थी तो उनके आए थे नाइन्टी थाउजेंड। वो डिपेंड करता है, वो सब मैं आपको आगे बताऊंगा कंफर्मेशन के बाद कि इस बार कैसा क्या सीन है, प्राइवेट स्कूल के बच्चों को बेनिफिट दिया जाएगा या फिर नहीं दिया जाएगा। अपन बात करते हैं नेक्स्ट स्कीम की। अब यहाँ पर आपके मामा जी ने एक और बड़ी अनाउंसमेंट की थी कि जो बच्चे गरीबी रेखा में आते हैं, यानी कि जो बच्चे थोड़े से आर्थिक रूप से कमजोर हैं, तो उनको यहाँ पर फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ की मदद की जाएगी। अब ये जो सारी स्कीम मैं आपको बता रहा हूँ इन सभी के प्रूफ्स मैं आपको आगे की वीडियो में दिखाऊंगा। एंड ये जो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ की अनाउंसमेंट की गई थी कि आर्थिक मदद बच्चों की की जाएगी, तो ये प्राइवेट स्कूल के बच्चों को नहीं दी जाएगी, ये मैक्सिमम गवर्नमेंट स्कूल के बच्चों के काम की चीज़ थी। अब दी जाती है नहीं दी जाती है वो सब अपन आगे देखेंगे। नेक्स्ट स्कीम की अपन बात करें तो वो है सुपर हंड्रेड एग्जाम। अब इसमें क्या होता है, जो बच्चे टेंथ पास करते हैं, अगर वो कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, जेई की करना चाहते हैं, नीट की करना चाहते हैं या फिर सीयूईटी की करना चाहते हैं, तो गवर्नमेंट आपकी फ्री में तैयारी करवाएगी। आपको कहीं पर भी किसी का भी सब्सक्रिप्शन खरीदने की जरूरत नहीं है, नहीं आपको कोटा जाने की जरूरत है, नहीं आपके पैसे खर्च होंगे कोचिंग में। पूरी तैयारी आपकी गवर्नमेंट की तरफ से करवाई जाएगी। इलेवंथ और टेंथ तो आपकी फ्री में हो गई, साथ में आपको फ्री कोचिंग भी दी जाएगी। इनके सेपरेट स्कूल होते हैं, इनके एग्जाम होते हैं, उन सबकी इन्फॉर्मेशन मैं आपको आगे दूंगा कि कब से इनके फॉर्म स्टार्ट होंगे, कैसे क्या आप इसका रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। अपन बात करते हैं नेक्स्ट स्कीम की। तो अभी जो स्कीम आ रही है वो मैक्सिमम ट्वेल्थ के बच्चों के काम की है। ट्वेल्थ के बाद आप कहीं ना कहीं ग्रेजुएशन तो करोगे, कोई ना कोई सी डिग्री तो आप करोगे ही। या आप किसी भी कॉलेज में जाओ, चाहे प्राइवेट में जाओ या फिर गवर्नमेंट में जाओ, एमपी गवर्नमेंट की तरफ से आपको एक फिक्स स्कॉलरशिप दी जाती है। वो कोर्स के ऊपर डिपेंड करती है कि आप कौन सा कोर्स कर रहे हो। आप बी ए बी एस सी कर रहे हो तो थोड़ी सी कम आती है, आप बी टेक कर रहे हो तो थोड़ी सी ज़्यादा आती है। तो ये स्कॉलरशिप भी एमपी गवर्नमेंट की तरफ से दी जाती है। इसका एक क्राइटेरिया होता है कि आपके फर्स्ट डिवीजन के नंबर होने चाहिए। वैसे तो यहाँ पर सेकंड डिवीजन में भी काम हो जाता है, कहीं कोई दिक्कत नहीं आती है। तो अगर आप ग्रेजुएशन करोगे आगे तो आपको कुछ ना कुछ फिक्स स्कॉलरशिप दी जाएगी एंड ये कम नहीं होती है, अच्छी खासी होती है।
20,000 के आसपास की होती है। इसका अमाउंट बढ़ भी सकता है, कम भी हो सकता है, वो कोर्स के ऊपर डिपेंड करता है, वो मैंने आपको बता ही दिया है। अपन बात करते हैं नेक्स्ट स्कीम की। देखिए नेक्स्ट स्कीम ऐसी है जो कि सभी बच्चों के काम की नहीं है। जो बच्चे गाँव वगैरह से हैं तो उनको यहाँ पर एमपी गवर्नमेंट की तरफ से एक स्कीम दी जाती है कि अगर उनके घर उनके स्कूल से थोड़ा सा दूर है तो यहाँ पर फ्री साइकिल बांटी जाती है। अब ये मैक्सिमम गवर्नमेंट स्कूल के बच्चों को दी जाती है, प्राइवेट स्कूल के बच्चे ये ना सोचें कि हमें भी साइकिल दी जाएगी, आपको यहाँ पर ऐसा कोई बेनिफिट नहीं होगा। अगर आप गवर्नमेंट स्कूल से एट्थ में है, टेंथ में है तो हो सकता है कि आपको फ्री साइकिल स्कीम का बेनिफिट हो जाए। इसमें भी आपको पैसे दिए जाते हैं, इसमें आपको फोर थाउजेंड यानी कि चार हज़ार रुपये के आसपास दिए जाते हैं। अब वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप उससे क्या खरीदते हो, पर पैसे आपको दिए जाते हैं। तो इसकी भी इन्फॉर्मेशन मैं आपको आगे वीडियो में दूंगा कि कैसे कहाँ पर क्या रजिस्ट्रेशन होता है, कैसे आपके बैंक अकाउंट में पैसे आते हैं। ये मैंने आपको कुछ स्कीम के बारे में बताया, बाकी कुछ स्कीम के बारे में अपन नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। एंड इनकी सेपरेट वीडियो यानी कि हर एक स्कीम के ऊपर Detailed Video की कैसी क्या प्रोसेस होती है, कहाँ से फॉर्म भरने होते हैं, कब से स्टार्ट होंगी, कब तक बेनिफिट आप उठा पाओगे, वो सब मैं आपको आगे दूंगा। तो कनेक्टेड रहिएगा। आज के वीडियो में इतना ही। कोई डाउट आता है कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझसे इंस्टा पर डीएम करके बात भी कर सकते हैं।